तो फाइनली अगर आप यहाँ पर नोटिस कर पाएंगे kernelsu को मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा और kernelsu को इंस्टॉल करेंगे डायरेक्टली विद इन दिस वन। पहले कैसा था, अगर आपको kernelsu को इंस्टॉल करना होता तो आप उसके लिए कंपेटिबल कर्नल को इंस्टॉल करते थे, लेकिन अभी अभी हमारे पास यहाँ पर Magisk जैसा एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है। अगर मैं यहाँ पर क्लिक करूँ तो देखिए सिलेक्ट अ फाइल, ये चीज़ हमारे पास यहाँ पर अवेलेबल है। फॉर एग्जांपल, अ, मेरे पास गूगल पिक्सल का डिवाइस में डिवाइस है जिसमें अगर मुझे इसको रूट करना है तो मुझे उसके बूट इमेज नहीं चाहिए, मुझे इनिट बूट इमेज चाहिए। अगर आप पोको डिवाइस यूज़ करें, कोई Xiaomi का डिवाइस यूज़ करें, ज़्यादातर डिवाइस में आपको बूट इमेज चाहिए होता है, इसमें आप मुझे इनिट बूट चाहिए। तो वो डिपेंड करेगा आप कौन सा डिवाइस यूज़ करें, लेकिन आपको जैसे आप Magisk को इंस्टॉल करते हैं सेम चीज़ इसी को इंस्टॉलेशन के टाइम पर आपको चाहिए, बस आपको एक बूट इमेज चाहिए या फिर आप बोल सकते हैं कि इनिट अंडरस्कोर बूट इमेज चाहिए, जो भी आपको चाहिए, और डन। उसके बाद आपके पास एक इमेज फाइल जनरेट हो जाएगी डॉट I am जी के नेम से, जो कि आपको डाउनलोड वाले फोल्डर में देखने को मिलेगी। आपको वहाँ पर से उसको करना है, वहाँ पर आपको उसको देखना है कि आपके स्टोरेज में वहाँ पर अवेलेबल है, फिर आपको उसे इंस्टॉल करना है। एक बार के लिए मैं आपको वो फाइल दिखा देता हूँ कौन सी फाइल की मैं यहाँ पर बात करूँ। अगर हम चलेंगे डाउनलोड वाली सेक्शन में तो एज यू कैन सी हमारे पास यहाँ पर एक फाइल अवेलेबल है बूट इमेज के नेम से। उसके बाद आपको फॉर एग्जांपल मेरे केस में कस्टम रिकवरी अवेलेबल नहीं है, तो मैं चलूँगा यहाँ पर अपने पीसी में अपने डिवाइस को मैंने किया फास्ट बूट में कनेक्ट, और आपको इस कमांड को टाइप करना है, इस बूट इमेज को सिलेक्ट करना है और जिसको जिसको आप यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं जैसे मैंने किया। उसके बाद डन, दिस इज़ इट, आपका डिवाइस एक्चुअली में रूटेड। इसके अलावा आपको और कुछ भी नहीं करना, बस आप फास्ट बूट रीबूट करेंगे, अपने डिवाइस में बूट करेंगे, और जब आप अपने डिवाइस में बूट कर जाएंगे उसके बाद आप इसे यूज़ कर पाएंगे अपने डिवाइस को एज यूजुअल, जैसे आपने अपने डिवाइस को रूट किया। बहुत सिंपल स्टेप्स हैं, और जब आप अपने डिवाइस को रूट कर लेंगे इस तरह से आपको kernelsu की यूआई देखने को मिलेगी। तो अब आपको एक कंपैटिबल कर्नल की ज़रूरत नहीं, वैसे कंपैटिबिलिटी अभी भी चाहिए आपके डिवाइस में जी के आई कर्नल होना चाहिए। फॉर एग्जांपल मेरे केस में अगर मैं यूज़ करूँ मी इलेवन एक्स, उसमें वो चीज़ें बाय डिफ़ॉल्ट अवेलेबल नहीं है, मुझे कंपैटिबल कर्नल चाहिए। लेकिन जैसे मेरा जो डिवाइस है पोको एफ फाइव, उसमें आपको बाय डिफ़ॉल्ट जी के आई बेस कर्नल देखने को मिलता है, तो मुझे उसके लिए, अ, kernelsu से जाके कोई जिप फ्लैश करने की ज़रूरत नहीं है, मैं डायरेक्टली विद इन kernelsu उसकी बूट इमेज को पैच करके उसको यूज़ कर सकता हूँ। बहुत ज़्यादा सिंपल है, बहुत ईजी है। और अभी मैं कुछ चीज़ें आपको बता दूँ, रूट चेकर से आपको ये भी बता देता हूँ कि जो मेरा डिवाइस है वो एक्चुअली में रूट हो चुका है। एक चीज़ आपको माइंड में रखनी पड़ेगी, जब आप इसको यूज़ करेंगे तो आपको जो इसको रूट परमिशन ग्रांट करनी है वो Magisk की तरह एकदम से ऑटोमेटिकली पॉपअप नहीं होगा। ऑटोमेटिक रूट परमिशन आप ग्रांट नहीं कर सकते, इसके लिए आपको मैनुअल रूट परमिशन ग्रांट करनी होती है। और यहाँ पर आप देखें जैसे आप Magisk इंस्टॉल करते हैं, डायरेक्ट इंस्टॉल का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, वही आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं है because it's already working fine. बाकी सब चीज़ें लिटरली सेम आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। और हमने उस ऐप को इंस्टॉल कर लिया। एक बार मैं इसको रूट परमिशन यहाँ पर ग्रांट करूँगा, रिफ्रेश करके अगर मैं उसको रूट परमिशन यहाँ पर ग्रांट करूँ, this is it, super user done. हम चलेंगे उस ऐप में और आपको देखने को मिल जाएगा जो मेरा जो डिवाइस है that is now rooted. Get started.
Verify root, it's done. तो इस तरह से आप इसे अपने डिवाइस में यूज़ कर पाएंगे। एक बार दोबारा से स्टेप्स क्लियर करता हूँ, वेरी सिंपल। आप kernelsu ऐप इंस्टॉल करेंगे, आप बूट इमेज को सिलेक्ट करेंगे, उसको आप फ्लैश करेंगे। आप कस्टम रिकवरी से भी फ्लैश कर सकते हैं या फिर आप उसे पीसी से फ्लैश करेंगे जैसे मैंने किया, उसके बाद आप इसे यूज़ कर पाएंगे। This is it, very simple. Thanks for watching, will see you in the next one, goodbye.